नमस्कार, इन खबर में आपका स्वागत है। जब कोई भी संकट आता है तो उस पर रिसर्च होने लगता है कि आखिरकार ये आया कैसे। जो भी शास्त्र हैं वो भी उस पर अध्ययन करने लगते हैं। ठीक इसी तरीके से हमारे ज्योतिष शास्त्र में भी इस पे मंथन हो रहा है कि ऐसा संयोग क्यों बना, इतनी बड़ी महामारी क्यों आई। तो दरअसल जो संवत्सर 2076 शुरू हुआ था उसमें पंचांग में साफ-साफ कहा गया था कि ऐसी विषाणु जनित महामारी आ सकती है। ऋषिकेश पंचांग के साथ साथ और भी जो पंचांग हैं, हिंदू विश्वविद्यालय पंचांग, श्री विश्व पंचांग, गणेश आपाजी पंचांग, संपूर्णानंद संस्कृत विश्वविद्यालय पंचांग, सब में अपने अपने तरीके से इस तरफ इशारा किया गया था कि परिधावी संवत्सर में इस तरीके की दिक्कत आ सकती है। हुआ क्यों, आखिरकार इस परिधावी में ऐसा क्या खास बात था? तो दरअसल इसका जो राजा था वो शनि था और मंत्री सूर्य था, इसी की वजह से ऐसा संयोग बना है। और ये जो संवत्सर शुरू हुआ था वो शनिवार को शुरू हुआ था और चूँकि शनिवार को शुरू हुआ था इसलिए राजा शनि हो गए और मंत्री सूर्य बने थे। अब सवाल ये उठता है कि ये जाएगा कब, क्या परिस्थितियाँ बन रही है? तो इसमें ये परिस्थितियाँ बन रही है कि नया संवत्सर 25 मार्च 2020 से शुरू हो गया है। जो नया संवत्सर है वो 2077 है। अब इसका ये इसको प्रमादी नामक संवत्सर के नाम से जाना जाएगा। इसके जो राजा हैं वो बुध हैं और चंद्र यानी सोम इसके मंत्री हैं। तो माना यह जा रहा है कि 14 अप्रैल 2020 को सूर्य के मेष राशि में प्रवेश के साथ ही इस महामारी की तीव्रता कम होने लगेगी, यानी कि इसकी उल्टी गिनती शुरू हो जाएगी और उसी दिन लॉकडाउन भी खत्म हो रहा है। इसलिए आप, आप कह सकते हैं कि यदि लॉकडाउन को हम सबने मिल करके सफल बनाया तो ये इस बीमारी की भी उल्टी गिनती शुरू हो जाएगी और नहीं तो फिर दिक्कत बढ़ने वाली है। तो आप ऐसी खबरों के लिए देखते रहिए हमारा डिजिटल चैनल InKhabar।
InKhabar channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें।